जय हिंद दोस्तों, welcome back to fun in Pathshala. आज मैं आप सभी के सामने डिफरेंशिएशन की क्लास लेकर आया हूं। मेरा नाम है, आप सभी जानते हैं, Boby Jurel. तो यहाँ पर हम डिफरेंशिएशन की क्लास लेकर आए हैं और जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं जिनका कोर्स पूरा नहीं हो पाया है या जिनको ढंग से समझ में नहीं आ पाया है, उनके लिए आज डिफरेंशिएशन की क्लास चलेगी। अभी मैं आपके लिए ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, दो तीन बातें आपको चेतावनी में बता देता हूँ मैं आपको। पहली बात, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पहली बात तो यह, आप अपने हाथ में कॉपी और पेन लेकर आए, क्योंकि तभी आप आगे की बात समझ सकेंगे। आपके हाथ में कॉपी और पेन जरूर होना चाहिए। पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात, आप में से कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ बच्चे जिनको थोड़ा सा तेज समझना होता है जल्दी, तो वो वीडियो की स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं, और अगर किसी को कम समझ में आता है तो वो वीडियो को बीच बीच में पॉज कर सकते हैं। अब मैं यहाँ से लेक्चर स्टार्ट करने वाला हूँ, मैंने आप सभी को बता दिया, कॉपी और पेन लेकर आ जाइए। चलिए अब शुरुआत करते हैं हम वन शॉट की। आज का लेक्चर मात्र एक लेक्चर होने वाला है, इसमें हम डिफरेंशिएशन का पूरा कंसेप्ट समझते चलेंगे। पूरे डिफरेंशिएशन, हिंदी में इसको कहते हैं अवकलन। अवकलन नाम के चैप्टर में हमें क्या क्या पढ़ना है आज इस पूरे चैप्टर में एक बार में कर लेंगे हम। देखिए, क्लास ट्वेल्थ, ये वन शॉट रिवीजन है पूरे चैप्टर का। इसमें आपको मैं अवकलन सिखाऊंगा, डिफरेंशिएशन के बारे में। आप सभी जानते हैं मैथ में, ट्वेल्थ की मैथ में डिफरेंशिएशन एक बहुत बड़ा हिस्सा है, इसका अच्छा नंबर वेटेज आता है पेपर में। ठीक है, चलिए हिंदी माध्यम के लिए यहां से शुरुआत करते हैं। डिफरेंशिएशन क्या होता है? देखिए, किसी भी बड़ी चीज को धीरे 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 छोटा करते चले जाना, इसको कहते हैं उसको डिफरेंशिएशन करते चले जाना। डिफरेंशिएशन का मतलब होता है बड़ी चीजों को छोटा करो और छोटा करो और छोटा करो, छोटा करते करते ले जाओ, यानी किसी चीज को घटाना, इसको कहते हैं डिफरेंशिएशन। हिंदी में कहते हैं अवकलन। अवकलन का मतलब है किसी भी चीज को कम करना। देखिए, अवकलन का मतलब होता है किसी चीज का घटाना, किसी चीज को कम करना। ठीक है, आगे अवकलन जो है, गणित में हम दिए हुए फलन का अवकलन गुणांक ज्ञात करते हैं। अगर हम अवकलन सीख रहे हैं तो इस चैप्टर में हमें करना क्या है, हमें कुछ दिया हुआ होगा उसका अवकलन निकालना है। ठीक है, अवकलन, अवकलन को dy over D x से दिखाते हैं। ठीक है, dy over D x से दिखाते हैं। अभी इसको करना कैसे आगे, ये आपको सीखने के लिए कुछ बातें जाननी है। पहला, आपके सामने फॉर्मूले आएंगे, उन फॉर्मूलों को पूरी तरीके से आप याद कर लें। आप कॉपी और पेन लेकर बैठे, जैसे जैसे मैं कराता जाऊंगा आप उसको लिखते चलें और याद करते चलें, वो आपको जैसे याद होंगे आप आगे बढ़ जाएंगे। चलिए यहां आते हैं। ये अवकलन में, डिफरेंशिएशन में जो यूज होने वाले कुछ फॉर्मूले हैं ये बहुत जरूरी हैं। अगर आपको ये फॉर्मूले नहीं आते हैं तो पक्का आप आगे क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे, क्वेश्चन का लेवल बढ़ जाता है।
ये साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला होता है sine A cos B minus cos A sine B, ये एक फॉर्मूला हो गया। दूसरा, अगर यहाँ पर ए और बी एंगल अलग अलग हैं, है ना, अगर मैं दोनों को एक ही रख दूं थीटा, इसका एक फॉर्मूला और होता है, वो शायद यहां पर मैं लिखना भूल गया। आप सुनिए, साइन ए प्लस बी का, इसी फॉर्मूले को प्लस में भी बता सकता हूं मैं आपको। अभी माइनस में अगर प्लस होता तो आप यहां पे प्लस कर देना, ठीक है, माइनस हो तो माइनस कर देना, प्लस हो तो प्लस कर देना। ये फॉर्मूला हो गया साइन का, ठीक है। साइन ए प्लस बी क्या होता है, cos, sine A cos B plus cos A sine B. आगे अगर मैं इसको भी थीटा कर दूं और इसको भी थीटा कर दूं, दोनों को सेम कर दूं, एक और एक टू, साइन टू थीटा का ये फॉर्मूला होता है two sine theta cos theta बराबर two tan theta upon one plus tan square theta. ये फॉर्मूला कैसे आया इसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे, ये अगले चैप्टर की बात है, इससे पुराने जो चैप्टर रह चुके हैं, ठीक है। फिलहाल आप याद कर लें इन फॉर्मूलों को। कॉस ए प्लस बी का क्या होता है, cos A cos B minus sine A sine B. अगर यहां माइनस होता तो आप यहां पर प्लस कर देते, ठीक है। आगे अगर मैं इन दोनों को थीटा कर दूं, माने बराबर एंगल कर दूं, एक और एक टू थीटा, दो एंगल हो गए, cos square theta minus sine square theta बराबर one minus tan square upon one plus tan square बराबर two cos square theta minus one बराबर one minus two sine square theta. आप कहेंगे <laughs> ये तो बड़ी टेंशन वाली बात हो गई, एक फॉर्मूले से इतने सारे फॉर्मूले कैसे याद करें। आपको प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस करते करते ही अपने आप याद हो जाते हैं स्वयं, आपको चिंता नहीं करनी है, है ना। पहले मेरे से भी नहीं होते थे फॉर्मूले याद, लेकिन अब मुझको, मुझको भी होने लग गए थे जैसे ही मैं थोड़ा सा, अ, प्रैक्टिस करने लग गया था जब मैं ट्वेल्थ में था। आप बस ये याद रखेंगे कॉस टू थीटा होता है cos square theta minus sine square theta, और आपने बचपन में पढ़ रखा है टेंथ क्लास में, आ, मैं आपको दिखाता हूं उस फॉर्मूले के बारे में। आपने पढ़ा होगा sine square theta plus cos square theta बराबर वन, पढ़ रखा है आपने, आपने पढ़ रखा होगा साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, ये भी पढ़ रखा होगा आपने। भाई इसको यहां भेज दो, साइन की जगह इसको रख दो, कभी कभार कॉस निकाल लेते हैं हम, कॉस स्क्वायर थीटा बराबर one minus sine square theta. आप क्या करो, कॉस की जगह एक बार इसे रख दो तो ये फॉर्मूला निकल कर आता है, ठीक है। साइन की जगह इसको रखोगे तो ये फॉर्मूला निकल कर आता है, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूले हो गए जो आपको याद कर लेने हैं। इस फॉर्मूले को देखिए, टेन टू, टू थीटा बराबर ये है, साइन थ्री थीटा ये है, cos three two sine A sine B ये हो गया, two cos A sine B ये हो गया। फॉर्मूलों को याद करने की ट्रिक और शॉर्टकट मैं आपको नेक्स्ट अगली वीडियो में दे दूंगा। फिलहाल के लिए आप कोशिश करें इनको याद करें, क्योंकि आप सभी इंटर क्लास में अगर आपको याद हो गया तो, तो आप कर सकेंगे, वरना दिक्कत आ जाएगी, है ना। आप इस बात को याद रखना।
अगला, और एक बात मैं आपको बता दूं, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है, ये चैप्टर बहुत आसान है, बिल्कुल भी टफ नहीं है और आप तो बिल्कुल आसानी से कर लेंगे। आपको बता रहा हूं, मैं बहुत कमजोर हुआ करता था अपने एक टाइम पर जब मैं पढ़ता था, मैंने भी इसको कवर कर लिया था मेहनत करके, आप भी कर सकते हैं। अगर आपने कुछ भी नहीं किया ना, हमारी गारंटी है कि आप आगे जरूर बढ़ेंगे। शर्त ये आप मेहनत करते चलो, मेहनत नहीं करोगे तो जीवन में कुछ नहीं मिल पाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखिए, और आपको कोशिश करनी है पढ़ते समय कुछ बातों को जरूर ध्यान रखें। एक बात ये ध्यान में रखें कि हम जो पढ़ रहे हैं अपने माँ बाप की तस्वीर हमेशा अपने सामने रखें। जब भी आप पढ़ें, कभी भी आपको लगे कि पढ़ाई हमसे नहीं हो रही है, उनकी तस्वीर को देख लें, समझ में आ जाएगा कि वो कितना मेहनत कर रहे हैं, उनके लिए हम पढ़ रहे हैं। यूपी बोर्ड में या हिंदी मीडियम के बोर्ड में वो बच्चे कभी नहीं पढ़ते जो ज़्यादा पैसे वाले होते हैं। मेरा कहने का मतलब गलत नहीं है, मेरा कहने का मतलब है जो लोग हाई क्लास बच्चे होते हैं वो कभी भी ऐसे स्कूलों में नहीं पढ़ते हैं, क्योंकि उनकी मजबूरी है, है ना। जैसे बड़े स्कूलों में तो वही पढ़ते हैं जो थोड़े से अपर लेवल के लोग होते हैं। तो आप लोगों को उठकर जीवन में नाम करना है, उसके लिए आपको शुरुआत अपनी ट्वेल्थ से करनी है। यहाँ आपको अच्छे नंबर लाने हैं। कोशिश कीजिए इस चैप्टर के सारे फॉर्मूले निपटा दो एक ही वीडियो में। आज की वीडियो में सब कुछ हो जाना चाहिए। देखिए, पहला फॉर्मूला हमारे सामने आता है ये, एक वर्ड बार बार मैं बीच में लेकर आऊंगा, फलन माने फंक्शन एफ एक्स। आप सभी जानते हैं इसको फलन कहते हैं, माने फंक्शन कहते हैं, ठीक है। मैं बता रहा हूं ये क्या होता है। फलन फंक्शन कुछ नहीं होता है, आपको एक कुछ देगा क्वेश्चन, उस क्वेश्चन को फंक्शन कहते हैं। एक तरीके से ये मान लो ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, मतलब प्रश्न दिया हुआ है, इसका अवकलन करना है, है ना। तो इसी को कहते हैं एक तरीके से एफ एक्स। देखो एक्स है कोई, एक्स कोई वेरिएबल है, आप जानते हैं अचर राशि है, सॉरी चर राशि है कोई एक्स। जैसे आप तो जानते हैं एक्स की जगह कुछ भी हो सकता है, है ना, कोई भी वेरिएबल मान लो, एक्स है, वाई है, जेड है, ठीक है, ये सब आप जानते हैं। अगर इसकी कोई पावर है एन, तो अवकलन करते समय इसको घटा दो, कितना, एक कम कर दो, कम कर दिया, लेकिन उससे पहले एक बात याद रखेंगे, इसको नीचे उतार लेते हैं। एक्स की पावर एन का अवकलन होता है, एन पीछे ले आओ और एक्स की पावर एन में से घटा दो, ये होता है, ठीक है। तो जी बात आप याद रखेंगे। एग्जाम्पल क्या है इसका, कोई उदाहरण जी देखिए, एक एग्जाम्पल लेता हूं आपके सामने। अवकलन करना है, अवकलन को डी ओवर डी एक्स से दिखाते हैं। किसका करना है, एक्स की पावर पांच का करना है, एक्स की पावर पांच का अवकलन करना है। आप क्या करेंगे, पांच को नीचे उतारेंगे, एक्स को वहीं रहने देंगे। याद रखें ऊपर एक कम कर दो तो ये हो गया चार, हो गया इसका आंसर। पांच को बगल में उतारा, ऊपर पांच में से एक घटा दिया तो चार रह गया, एक और करो अवकलन, d over d x y x की पावर सेवन।
सेवन है, है ना, ये सेवन। अब आप इसका कैसे करेंगे, सात को पीछे ले आओगे, x की पावर सात में से कम करके छह कर दोगे, ये अवकलन हो गया, है ना। ऐसे अवकलन करते हैं। आगे किसी खाली नंबर सी, हिंदी में कहते हैं इसको, वैसे तो इंग्लिश में कहते हैं कांस्टेंट, कोई खाली नंबर, ठीक है, इसको उसका अवकलन जीरो होता है। जैसे d over d x seven, सात कोई नंबर है, नंबर का अवकलन हमेशा जीरो होता है, इस बात का भी याद रखें, नंबर का अवकलन जीरो होता है। ओके, और ये लिख रहा है u multiply v, u पहला फंक्शन है, दू, जो v जो है वो दूसरा है, ये पहला ये दूसरा, इन दोनों का मल्टीप्लाई हो रहा है यानी गुणा हो रहा है। अब इनका अवकलन कीजिए, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना, ध्यान से देखें, आप क्या करें, पहले का अवकलन करें, दूसरे को बगल में चिपका दें, फिर दूसरे का अवकलन करें, पहले को बगल में चिपका दें, आपका आंसर आ जाएगा, उनको जोड़ लेना, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला दिया हुआ है, कैसे मैं आपको दिखाता हूं, एक पेज लेता हूं, इसमें दिखाता हूं। देखो मैंने आपको बताया अवकलन कैसे करते हैं, आपको पहला दिया है और दूसरा दिया है, दोनों गुणा हो रहे हैं, इनका अवकलन कैसे करते हैं। पहले का अवकलन, सुनो एक बात और आपको बता दूं मैं, अवकलन को एक तो ऐसे दिखाते हैं डी ओवर डी एक्स, एक और से दिखाते हैं I dash, dash लगा के दिखा सकते हो आप, या डी ओवर डी एक्स करके आप दिखा सकते हैं, है ना। ओके, तो मैंने क्या किया, पहले वाले का अवकलन कर दिया, मल्टीप्लाई, दूसरा इसके बगल में चिपका दिया, कोई समस्या नहीं आनी चाहिए। पहले का अवकलन किया, दूसरे को लगा दिया, प्लस दूसरे का अवकलन किया, डैश लगा दिया और पहले को चिपका दिया, ये तरीका होता है, है ना। अब देखो ध्यान से, d over d x, x, x into sine x, x into sine x, into माने मल्टीप्लाई, एक्स गुणा साइन एक्स, इसका अवकलन करना है। बड़ी आसान बात है, पहले एक्स का अवकलन करो, ठीक है, फिर जो भी आंसर है मल्टीप्लाई कर दो पड़ोसी से, साइन एक्स से कर दिया, प्लस साइन एक्स का करो d over d x sine x, उसके बाद एक्स को लगा दो, जो भी आंसर आएगा एक्स को चिपका दो। समझ आ गया? देखिए ध्यान से, अब आपको बता दूं d over d x into x, इसका आंसर एक आता है। एक्स का अवकलन हमेशा एक होता है, क्यों? ध्यान से देखना, आपको पता है x की पावर एक है, अगर x की कोई पावर नहीं दी हुई तो वो एक है। एक को नीचे उतार लो, ऊपर एक में से घटाओगे तो ज़ीरो, भाई एक ऊपर कम करोगे नीचे ले आओगे, जिसकी पावर ज़ीरो उसका आंसर एक, वन बन जा वन, इसलिए एक आता है, है ना, x का अवकलन। और देखो भाई आप लोग ध्यान से, x का अवकलन एक गुणा sine x plus sine x का अवकलन कॉस एक्स होता है, आप याद रख लें साइन एक्स का कॉस एक्स होता है गुणा x, हो गया आंसर। साइन एक्स बन जा sine x plus x cos x. आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया है इसे नोट कीजिए, फिर इसके बाद दोबारा बताता हूं आपको मैं। एक और क्वेश्चन लेते हैं। अवकलन करना है मुझको x मल्टीप्लाई x की पावर सेवन x की पावर थ्री। तो ध्यान से देखें, पहले x की पावर सात का अवकलन करना है, डैश लगा दो, चलो या तो d y over d x लगा दो या फिर d y upon d x, या फिर ऐसे लगा दो, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे आपकी मर्जी, ऐसे कर लो। चलो d upon d x, x की पावर सात, ठीक है, इंटू एक्स की पावर तीन प्लस एक्स की पावर तीन का करिए गुणा एक्स की पावर सात, ठीक है। आगे सात का करेंगे। वैसे एक चीज बता रहा हूं, ये तो ऐसा नहीं है, ये क्वेश्चन तो मैंने दे दिया है, वरना आप तो जानते ही हैं मल्टीप्लाई होते ही एक जैसे नंबर है एक्स और एक्स, तो पावर जोड़ के सात और तीन दस हो जाएगी। आंसर तो तब आसान था, बस मैंने आपको तरीका बताया, पहले का किया दूसरे को चिपका दिया प्लस दूसरे का किया पहले को लगा दिया, ये करना पड़ता है ना। ओके, तो आपको ये फॉर्मूला क्लियर हो गया होगा। आगे देखिए, ऐसी करके डिवाइड जोड़ने वाला होता है, दो चीज जुड़ रही हो या माइनस हो रही हो, उनका अलग अलग करके जोड़ लो या घटा लो, कोई दिक्कत नहीं है, पहला वाला और दूसरा वाला, ठीक है। जैसे देखो यहां लेते हैं एक एग्जांपल, अवकलन ध्यान से देखना आप, d upon d x x plus seven आपको करना है, एक अलग एक अलग, तो दोनों का अलग अलग कर लो। पहले ये एक्स स्क्वायर मान लो इसको, है ना, d upon d x x square plus d upon d x सात, दोनों का अलग अलग कर लो। एक्स स्क्वायर का क्या होता है टू एक्स, क्योंकि दो पहले आ गया एक कम हो गया, और नंबर का क्या होता है जीरो, लो हो गया आंसर। टू एक्स में जीरो भी जोड़ेंगे तो कुछ नहीं है, टू एक्स ही आएगा। लो तो आप जुड़ रहे हो तो अलग अलग कर सकते हो, माइनस हो रहे हो तो माइनस कर लेते हैं।
डिवाइड वाला भी कुछ ऐसा ही होता है, नीचे वाले का स्क्वायर कर देते हैं, फिर पहले वाले का करके दूसरे का गुणा, पहले वाले का करके दूसरे का गुणा, माइनस, याद रखें डिवाइड में हमेशा माइनस होता है, फिर दूसरे वाले का करके पहले का गुणा कर लेते हैं। ये फॉर्मूले आप पहले से पढ़ चुके होंगे। इन फॉर्मूलों को कहते हैं बीज गणितीय सूत्र, माने फॉर्मूले, एल्जेब्रिक फॉर्मूले, क्योंकि इसमें कोई ट्रिग्नोमेट्री नहीं लगी, कोई अलग नंबर नहीं लगा, नॉर्मल नॉर्मल हो रहा था वो कर दिया। कुछ रिजल्ट याद रखें भाई, ये रिजल्ट याद कर लिए तो मजा आ जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट, बड़े जरूरी जरूरी फॉर्मूले हैं। रूट का कभी भी आपको अवकलन करना हो तो one upon two root x आता है, रूट एक्स का one upon two root x. एक एग्जांपल लेता हूं, डिफरेंशिएशन ऑफ माने अवकलन करना है मुझको रूट में एक्स का, तो क्या आंसर आ गया one upon two root x. बस आप इसको याद कर लो एक बार। अपॉन इसका क्या होता है अवकलन, एक बटे एक्स, वन अपॉन एक्स, इसका अवकलन होता है माइनस में एक बटे एक्स स्क्वायर। ये अवकलन आप डायरेक्ट याद कर लें, बस मजा आ जाएगा। ओके, और मैं आपको बता दूं एक बात और, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, वन शॉट कर रहे हैं, एक ही वीडियो में सारा कवर करना है, तो मैं आपको डिटेल से नहीं पढ़ा सकता इस समय, क्योंकि हमारे पास समय नहीं बचा हुआ है। अगर आपको डिटेल से पढ़ना है तो हमारा एप्लीकेशन है फन इन पाठशाला एप्लीकेशन, जो कि प्ले स्टोर पर है, आप उसमें को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें एक एक लेक्चर बड़े शानदार तरीके से दिया हुआ है, हर एक पॉइंट डिस्कस किया गया है। मैथ में ऐसी कोई चीज नहीं छूटी है जो आपको ना आए, हर एक फॉर्मूला। तो आप कोशिश करें, अगर आपको समय मिल जाए या अगर आपको डिटेल से पढ़ना है तो आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और उसको देख लें। वैसे शायद उसकी कॉस्ट वगैरह तो शायद मुझे पता नहीं है, बहुत कम है, आप पता कर सकते हैं, है ना, उसमें जाकर। अगर आपको कोई दिक्कत आती है आप कमेंट सेक्शन में यूट्यूब पर डालिए, आपको हम पूरा डाउट क्लियर करेंगे। लेकिन यहाँ जितना मैं पढ़ाऊंगा, मैं गारंटी है आपके लिए कुछ नहीं छोड़ने वाला, आप बिल्कुल चिंता ना करें। कुछ फॉर्मूले और हैं, त्रिकोणमितीय अनुपात का अवकलन फॉर्मूला, ट्रिग्नोमेट्री के आ, से जुड़े जो फॉर्मूले होते हैं त्रिकोणमिति से, है ना, कुछ फॉर्मूले जुड़े हुए होते हैं जो आपने देखे होंगे किताबों में। साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का माइनस में साइन एक्स, टेन का सेक स्क्वायर, कॉट का माइनस में cosec square x, sec x का sec x tan x, cosec x का माइनस में कोसेक एक्स कॉट एक्स। अब आप कहेंगे किसी किसी पे तो माइनस आ रहा है, किसी किसी पे नहीं आ रहा है, याद कैसे करें? आपको एक शॉर्टकट बताता हूं। आप जब भी अब अवकलन करो, अगर सी दिखाई दे जाए तो माइनस आएगा, सी दिखाई दे गया तो माइनस आ गया, सी दिखाई दे गया तो माइनस आ गया, सी दिखाई दे गया तो माइनस आ गया, बाकी किसी पर माइनस नहीं आया है ना। तो ये फॉर्मूले आप याद कर लेना, ये आपका काम है फॉर्मूले याद कराना करना। आगे देखिए, इसको लॉग के कुछ फॉर्मूले आप सभी जानते हैं। लॉग क्या होता है, हिंदी में कहते हैं लघुलक।
लगभग इनसे जुड़े कुछ बहुत ही अच्छे फॉर्मूले जो काम में आएँगे आपके सबसे ज्यादा लॉग वगैरह के। ए एक्स का डिफरेंशिएशन होता है A x log A, E x का होता है सिर्फ ई एक्स, लॉग एक्स का होता है वन अपॉन एक्स। आप इसको याद रखें कैसे, देखो सबसे पहला कोई नंबर है, मान लेते हैं सेवन, उसकी पावर है एक्स, उसका जब भी अब अवकलन करोगे आप तो याद रखें सात एक्स का सात एक्स लिख देना और सेवन का लॉग लगा देना, हो गया आंसर। आपको समझ में आया? सेवन की पावर, माना सेवन से मतलब नहीं है मेरा, मैं किसी भी नंबर को ले लूँ, मान लेते हैं नाइन की पावर एक्स मान लेते हैं ऐसे, तो आप पता क्या करोगे, ध्यान से देखना, क्योंकि नीचे नंबर है एक, मतलब वो संख्या है और ऊपर एक चर राशि है, है ना, एक्स है, तो नाइन एक्स का नाइन एक्स ही रहेगा, नाइन का लॉग भी आ जाएगा, लॉग नाइन संग में, जैसा कि इसमें हुआ। ए की पावर एक्स, ए कोई नंबर है उसकी पावर एक्स है, अवकलन कर दो, ए एक्स का क्या रहता है, ए एक्स संग में ए का लॉग लग जाएगा, लॉग ए। ये देखो यदि ई की बात हो तो ई का तो डायरेक्ट आंसर आता है ई एक्स। आप कहेंगे ये क्या होता है, ये एक तरीके का फलन होता है, फंक्शन होता है, आपने पहले पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आगे पढ़ लेना, अभी आप याद कर लो, है ना। आगे लॉग, ये बड़ा अच्छा फॉर्मूला है, लॉग एक्स, इसका अवकलन क्या होता है, अंदर का नंबर नीचे आ जाता है, लॉग एक्स का क्या आ जाता है, अंदर का नंबर नीचे आ जाता है। तो आप याद रखें लॉग का हो गया, ई एक्स का और ये ए एक्स का, ठीक है। आगे कुछ फॉर्मूले और हैं, चलिए इनसे जुड़े कुछ फॉर्मूले करेंगे अभी हमें ना, जैसे जे हैं, इनको करने से पहले आपको एक रूल समझना पड़ता है जिसको कहते हैं चेन रूल। मैं कह रहा हूं आपको मजा आ जाएगा, इस फॉर्मूले को कर लीजिए आप, आपको बिल्कुल चिंता नहीं करनी है, कोई ज्यादा टफ नहीं है चैप्टर, आपको थोड़ा बहुत बेसिक आता होगा तो भी हो जाएगा काम। देखिए चेन रूल माना जाता है हिंदी में, वैसे तो चेन रूल ही कहते हैं सभी लोग, आप बस याद रखें इसमें क्या होता है, फलन के अंदर फलन है, फंदल, फलन के अंदर फलन है, फंक्शन के अंदर फंक्शन मिलेगा, पहले बाहर का करो फिर अंदर का, फिर अंदर का, ऐसे होता चलेगा। तो चेन ऐसे चलेगी आगे बढ़कर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आएगा तो आप आगे बढ़ पाएँगे। पहले मैं कराता हूँ लेवल वन के क्वेश्चन, पहले लेवल के क्वेश्चन। क्वेश्चन है मेरे पास साइन फोर एक्स, इसका अवकलन करना है, तो डी ओवर डी एक्स लगाया।
साइन फोर एक्स लिख लिया। अब ध्यान से देखना आप, साइन एक्स का आपने पढ़ रखा था कॉस एक्स, ये तो आपको भी पता है, लेकिन यह एक गलती है, इसके अंदर एक्स नहीं है, फोर एक्स है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अंदर के नंबर का फिर से करना पड़ेगा आपको, क्योंकि गलती दिखाई दे रही है। आपने तो ये पढ़ा था, अवकलन करना है हमको साइन एक्स का, तो आंसर आता है कॉस एक्स, लेकिन यहां तो कोई नंबर ही नहीं है, अब क्या करें? तो यहां होगा क्या, पहले इस पूरे का करो, फिर इसके अंदर के नंबर का करो, फिर दोबारा दो बार करना है, दो बार। चेन रूल ऐसी चलती है, पहले बाहर करो, फिर अंदर करो, फिर अंदर करो। साइन फोर एक्स का पहले तो बाहर वाले का करो, साइन का क्या निकल कर आता है आप बताओ? साइन का होता है cos four x, cos four x गुणा अंदर का क्या है चार एक्स, इसका भी कर दो, डी बटे डी एक्स चार एक्स, सही है। कॉस फोर एक्स तो था ही, आप जानते हैं फोर एक्स का क्या होता है, देखो ध्यान से देखना, फोर एक्स का आंसर होता है फोर, अवकलन करेंगे तो चार एक्स का अवकलन चार होता है, क्यों? देखो डी एक्स का तो डी एक्स वन होता है, चार बच गया बस, चार को इधर मल्टीप्लाई कर दो, गुणा कर दो, आपका आंसर आया चार इंटू कॉस चार एक्स, ये आपका आंसर आ गया। बिल्कुल इसी तरीके से अगला क्वेश्चन है, देखो कॉस फाइव एक्स, इसका अवकलन कीजिए, अवकलन कॉस पांच एक्स, आप जानते हैं कॉस का अवकलन माइनस में चला जाता है, माइनस का साइन पांच एक्स गुणा अंदर का पांच, पांच एक्स, उसका अवकलन करोगे तो पांच आ जाएगा, फाइव एक्स में से फाइव बाहर आ जाता है। अब आंसर क्या हुआ, five sine x, sine five x और माइनस का माइनस। ये नोट कीजिए इसको। अगला क्वेश्चन आप करेंगे, ये है डू योरसेल्फ, आपको स्वयं करना है ये वाला क्वेश्चन, दो मैंने कराए, ठीक है। टेन का क्या होता है और नंबर का फिर से हो जाएगा, इसको कहते हैं चेन रूल। अभी हम पीछे वाले क्वेश्चन की ओर लौटते हैं कि क्या हम उन्हें कर पाएंगे। ये क्वेश्चन ई की पावर एक्स स्क्वायर, अभी आपने अवकलन क्या देखा था, आपने देखा था ई की पावर एक्स का, जबकि यहां पर एक्स के ऊपर और एक नंबर है। मैंने आपसे क्या बोला, चेन पे चेन चलो, पहले बड़े वाले का करो फिर उसके अंदर जाके करो, पहले इसका करो, ठीक है, इनटू अब ई की पावर जो भी होगी उसका करो।
उस पावर के आगे कुछ दिया नहीं है, बस इसी का रहने दो। चलो ई का कुछ भी करते हैं तो लौट कर यही आ जाता है, आप जानते हैं। ई की पावर एक्स स्क्वायर का ई की पावर एक्स स्क्वायर ही रहता है, गुणा एक्स स्क्वायर का क्या होता है टू एक्स, आपका आंसर हुआ टू एक्स ई की पावर एक्स स्क्वायर। इसको देखिए आप, इसमें थोड़ा सा गड़बड़ है, ई की पावर कॉस एक्स, देखिए ई की पावर कॉस एक्स, मैंने आपको क्या बोला था, ई की पावर कॉस एक्स का अवकलन करना है ना, तो ई की पावर कॉस एक्स का तो यही रहेगा भाई, इसमें तो छेड़छाड़ होगी नहीं। अभी कॉस का फिर से करना है मेरे को, गुणा कॉस का क्या होता है माइनस में साइन एक्स, आप जानते ही हैं, लिया हो इसे पहले, तो माइनस में साइन एक्स इंटू ई की पावर कॉस एक्स, ये इसका अवकलन हो गया, ये इसका हो गया, इसका भी मैं करा देता हूं आपको, इसको नोट कर लो आप। देखो साइन लॉग एक्स, इसका अवकलन करना है, डी अपॉन डी एक्स लगा दिया। अवकलन कैसे करते हैं ध्यान से देखो, सबसे पहले साइन का क्या होता है आप तो जानते ही हैं, साइन का कॉस, अंदर का नंबर अभी चेंज नहीं होगा, वो वैसे ही रहेगा। अब मल्टीप्लाई लगाओ गुणा, अब करो अंदर वाले का फिर से, आप जानते हैं अवकलन करेंगे किसका, लॉग एक्स का, बाहर का करके ऐसे ही छोड़ दिया, अब अंदर का फिर से किया। लॉग एक्स का क्या होता है वन अपॉन एक्स गुणा कॉस लॉग एक्स, ये तो आप जानते ही हैं, लो आंसर आ गया cos log x into one upon x. तो मैंने आपको ये एग्जाम्पल यानी उदाहरण दे दिए, अभी आगे बढ़ते हैं। देखो भाई इसमें लगेगा ज्ञात कीजिए d y upon d x, ये लेवल थोड़ा सा इसमें हाई हो गया, थोड़ा सा स्तर ऊंचा हो गया इस क्वेश्चन का, ठीक है। इसको देखिए, इससे पहले के क्वेश्चन जो थे इनको रिवाइज मारिए फिर से। हम वन शॉट कर रहे हैं तो हम रिवीजन लेकर चलेंगे साथ में। अवकलन का मतलब घटाना होता है, किसी चीज को कम करना, इसको d y upon d x से दिखाया जाता है। कुछ फॉर्मूले हैं जो आपको याद करने हैं, ये भी फॉर्मूले आपको याद करने हैं। ये आपको देखना है, ये जितने भी फॉर्मूले दिए हुए हैं डिफरेंशिएशन के यानी अवकलन के शुरुआती फॉर्मूले हैं, इनको आप याद कर लें, बहुत मजा आ जाएगा आपको। बस इससे आगे ये है कुछ परिणाम रिजल्ट है। ये रूट एक्स का one upon two root x होता है, वन अपॉन एक्स का माइनस में एक बटे एक्स स्क्वायर होता है। इसके बाद ये त्रिकोणमिति के फॉर्मूले हैं अवकलन के, ये लॉग वाले फॉर्मूले हैं कुछ जाने माने, ये उनसे जुड़े कुछ प्रश्न हो गए ये। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, हम लेवल आगे बढ़ते हैं। देखिए अभी आपको ये समझ में आ गया, अब लेवल थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं।
इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन को, ये उसी अभी उस लेवल वाले क्वेश्चन को करेंगे, पहले इनको भी कर लें। आप देखो, आपको अवकलन करना है साइन एक्स स्क्वायर प्लस के पांच का, समझ में आ गया? ध्यान से देखिए आप, साइन का क्या होता है? कॉस एक्स स्क्वायर प्लस पांच, इधर से एक्स स्क्वायर का फिर से करोगे आप, एक्स स्क्वायर का two x, two x plus पांच का जीरो, आपके पास हो जाए कॉस एक्स स्क्वायर प्लस पांच, टू एक्स का प्लस जीरो करेंगे तो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, टू एक्स है। अब टू एक्स को पहले लिख लो क्योंकि आप लिखना जानते ही हैं, two x into cos x square plus में पांच, ये हो गया इसका आंसर। अगला question, cos sine x, cos sine x, याद रखें साइन इसके अंदर का एंगल है, थीटा की जगह पर है साइन, करो इसका अवकलन। कॉस का क्या होता है? माइनस में साइन, और डोमेन तो अंदर का नंबर तो बदलेगा नहीं, वो ऐसे ही रहेगा। साइन साइन एक्स गुणा साइन एक्स का क्या होता है? कॉस एक्स, लो साहब हो गया आंसर। कॉस एक्स को पहले ले लो, गुणा sine sine x, sine sine x. अगला sine A x plus B, ये आपके लिए डू योर सेल्फ, ठीक है, इसको आप करें, पहले साइन का ले आना फिर अंदर के नंबर का कर देना। इसको भी देखिए, सेक, मैं आपको बता रहा हूं आपके पेपर के बहुत काम के क्वेश्चन है इसमें और बिल्कुल मजा आ जाएगा। सबसे जरूरी क्वेश्चन करा रहा हूं मैं और उनसे जुड़ा पूरा revision. Sec tan root x, आप जानते हैं सेक का क्या होता है? सेक एक्स टेन एक्स। याद रखें अंदर का एंगल नहीं बदलना चाहिए, अवकलन करते चलो। सेक का क्या होता है? सेक एक्स गुणे टेन एक्स, एक्स क्या है? अंदर का नंबर, चूंकि इसमें तो जी है tan root x, tan root x, sec x tan x. याद रखें जो सेक के अंदर है फॉर्मूले में सभी के अंदर वही आएगा। आपने पढ़ रखा है सेक एक्स का अवकलन कितना होता है, आपने पढ़ रखा है सेक एक्स गुणा टेन एक्स। आपने गौर फरमाया जो सेक के अंदर है फॉर्मूले में इन दोनों के अंदर वही है। अभी सेक के अंदर ये है तो फॉर्मूले में सेक और टेन के अंदर यही आएगा। ओके आ गया, ठीक है। गुणा, आपकी कहानी यहां तक तो हो गई समाप्त। अभी अंदर के नंबर का फिर से करोगे चेन रूल के अकॉर्डिंग, चेन रूल के अनुसार अवकलन करेंगे टेन रूट एक्स का गुणा टेन के अंदर का फिर करेंगे अवकलन रूट एक्स का। आपके देखना, आप देखो, चाहे यूपी बोर्ड में हो, एमपी बोर्ड में, हरियाणा बोर्ड में हो, किसी में भी हो, आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट करा रहा हूं मैं आपको, ऐसे पेपर में आते हैं। टेन रूट एक्स का क्या होता है आप जानते हैं, सेक स्क्वायर रूट एक्स, और रूट एक्स का क्या होता है, one upon two root x. सभी का गुणा कर लो, ध्यान से देखना आप, बस इनको पहले ले आओ, सेक स्क्वायर रूट एक्स गुणा सेक टेन रूट एक्स गुणा टेन टेन रूट एक्स बटे दो रूट एक्स। लो जी, ये आंसर आ गया आपके पास। और ये क्वेश्चन इसको नोट कर लो, इसके बाद ये चलो आप इसको कर लेना, do your नहीं चलो मैं ही करा दे रहा हूं उसको, है ना। Sine A x plus B cos C x plus D. देखो भाई, sine A x plus B upon cos C x plus D, इसका अवकलन कैसे करना है? अवकलन देखो कैसे करते हैं इसका, डी बटे D x sine A x plus B upon cos C x plus D. इसका अवकलन करना आपको ऐसे दिखा दिया आपने। अब नीचे वाले का स्क्वायर, आपने ये फॉर्मूला अभी पढ़ा था कि कभी भी अवकलन करा जाए ऊपर वाले का और नीचे वाले का, पहले और दूसरे का, तो याद रखें नीचे वाले का स्क्वायर करके लिख दें, उसके बाद पहले का करें गुणा दूसरा चुपका दें, माइनस दूसरे का करें पहला चुपका दें, ये तरीका है। नीचे का स्क्वायर कर दिया, पहले का करो। साइन का क्या आता है, cos A x plus B में से बी जीरो हो गया, ए एक्स का ए आ गया, ऊपर अवकलन हो गया गुणा नीचे का number cos C x plus D. पहली कहानी खत्म, ओके। माइनस माइनस, अब नीचे का करो, कॉस का क्या होता है, माइनस में साइन, माइनस में sine C x plus D. जैसे ही मैंने इसका किया सी एक्स प्लस डी का सी बाहर आ गया, जगह नहीं है, आप मैनेज करो थोड़ा सा, है ना, क्योंकि जगह नहीं है, गुणा ऊपर का number sine A x plus B.
अब बाद में माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, आप सॉल्व कर लेंगे। ये कुछ तरीके थे कि एग्जाम्पल मैंने इतने सारे लिए, जैसा कि आप जानते हैं, अगर आप ज़्यादातर देखेंगे यूट्यूब पर या कहीं पर भी, तो जो आपको वन शॉट दिया जाता है उसमें इतने क्वेश्चन नहीं कराए जाते हैं, मात्र उसमें रिवीजन कराया जाता है। मैं तो आपको क्वेश्चन भी करा रहा हूँ, तो आपको मेरे साथ करना चाहिए। नहीं समझ में आता है आप कमेंट में डालिए, आपको कोई परेशानी हो, मेरी स्पीड से कोई दिक्कत हो, मेरे किसी क्वेश्चन में आपको क्लियरिटी ना मिली हो, स्पष्ट रूप से समझ में ना आया हो, आप किसी भी चीज़ को लिखेंगे तो हमें अपनी गलती का एहसास होगा, फिर हम उसको आगे बढ़ाएंगे। तो आपको अगर कोई दिक्कत होती है तो आप जरूर बताएं। यहाँ से लेकर हम आगे बढ़ते हैं। देखिए बड़ा अच्छा क्वेश्चन मिला है हमको, ये इसको हटाइए। अब देखिए इस क्वेश्चन की ओर, छठवां क्वेश्चन, कॉस एक्स की पावर तीन गुणा साइन स्क्वायर एक्स की पावर पांच, इसको हल करना है। बड़ा आसान तरीका है, गुणा हो रहा है, लग जाएगा इसमें वही मल्टीप्लाई वाला तरीका आपने देखा था। वो गुणा वाला अवकलन कैसे होता है, पहले का करो दूसरे को चिपका दो, दूसरे का करो पहले को लगा दो, जोड़ दो। पहले का करो, कॉस का क्या होता है, माइनस में साइन एक्स क्यूब, एक्स की पावर तीन, ओके एक्स की पावर तीन का भी करो जो कि हो जाएगा तीन एक्स स्क्वायर हो गया, गुणा इसका होने के बाद इसे चिपका दो, साइन स्क्वायर एक्स की पावर पांच, ये कर दिया, प्लस दूसरे का करो साइन स्क्वायर का, याद रखें साइन स्क्वायर का कैसे करते हैं मैं आपको बता दूं। साइन स्क्वायर एक्स का दो पहले आ जाएगा, अंदर बचेगा साइन एक्स, फिर साइन का करोगे कॉस एक्स, क्योंकि चेन रूल है, पहले पावर का होगा फिर फलन का होगा। साइन स्क्वायर का क्या होता है, टू साइन एक्स की पावर पांच, फिर साइन की जगह कॉस एक्स की पावर पांच गुणे एक्स की पावर पांच का पांच एक्स चार हो गया, गुणा पहला वाला फलन कॉस एक्स क्यूब। हल कर लेते हैं साहब इसको। अब ध्यान से देखना आप, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस में छोटे वाले को पहले ले लो, उसके बाद इसके बाद sine x cube, sine x cube, sine square x की पावर पांच, ये इतना बड़ा हो गया पहला, प्लस देखो ध्यान से पांच दूनी दस, एक्स की पावर चार इसके बाद आ, और तो कोई आया नहीं है, इसको देखते चले। कॉस एक्स की पावर तीन, साइन एक्स की पावर पाँच, कॉस एक्स की पावर पाँच। ये क्वेश्चन हो गया आपके पास। <laughs> इतना बड़ा है ये, तो कोई दिक्कत नहीं, वो आप देखते चलें, है ना भाई। मेहनत तो करनी पड़ेगी अब आपको, थोड़ा सा बचा हुआ है, इसको कैसे भी करके आप कंप्लीट कर लो आज। मैं आपको बता दूं, इसके दो पार्ट आने हैं। पहले पार्ट में थोड़ा सा प्रैक्टिस फॉर्मूले और वन शॉट में, नेक्स्ट वाले पार्ट में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पुराने साल में जो आए हुए हैं, संभावित प्रश्न भी कराऊंगा जो बोर्ड में आने वाले हैं ना, उनकी संभावना रहेगी। अगली वीडियो इससे कहीं और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इस वीडियो को नहीं किया तो अगला नहीं कर पाओगे आप। दो ही वीडियो आने, डिफरेंशिएशन खत्म। हर एक चैप्टर को एक वीडियो दो वीडियो में हम निपटा देंगे। लेवल टू के क्वेश्चन कुछ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये तो यूपी बोर्ड 2022 में भी आया हुआ है। इनको करने से पहले सबसे पहले हम ये देखते हैं अवकलन की कुछ विधियां होती हैं। ये अवकलन कुछ कुछ ऐसे आ जाते हैं जिन्हें देख के डर लग जाता है, ऐसा लगता है उन्हें हल कैसे करें। तो हल करने का तरीका देखो, पहले आपको ऐसे फंक्शन मिलेंगे जो संयुक्त होंगे। संयुक्त माने फंक्शन के अंदर फंक्शन, फंक्शन के अंदर फंक्शन, उसमें चलता है चेन रूल, वही हम इसमें करेंगे चेन रूल के द्वारा। ठीक है, देखो कॉग एक्स, किसी फंक्शन के अंदर फंक्शन जी एक्स दिया हुआ है, कैसे करें, अवकलन निकालो। एग्जांपल दे रहा हूं आपको। साइन एक्स स्क्वायर प्लस पांच, फलन के अंदर फलन है अलग से, फंक्शन है, आप इसको कैसे करोगे, पहले बाहर का फिर अंदर का। बाहर का कॉस साइन की जगह कॉस एक्स स्क्वायर प्लस पांच गुणा एक्स स्क्वायर प्लस पांच का क्या होता है टू एक्स, चूंकि पांच का जीरो हो जाता है, एक्स स्क्वायर का दो एक्स। आपका आंसर आया, इसको पहले भेज दो, two x into cos x square plus पांच। लो ये होते हैं फलन के अंदर फलन, फलन के अंदर फलन। पहले बाहर का करो, कॉस का क्या होता है माइनस में साइन, अंदर का तो ऐसे ही रहेगा साइन एक्स गुणा साइन एक्स का कॉस एक्स। आपको समझ में आ गया होगा, ये है साइन का कॉस, अंदर का तो ऐसे ही रहेगा एंगल। अब दोबारा से करो ए एक्स प्लस बी का तो ए आ गया बाहर, क्योंकि बी का जीरो ए एक्स का ए। तो आपको समझ में आ गया होगा, है ना। ये था हमारे पास अवकलन की पहली विधि, कंपोजिट फंक्शन। फंक्शन के अंदर फंक्शन आया तो कैसे करें। अभी मैं कुछ एग्जांपल देता हूं, एक और उदाहरण ले लेते हैं हम, है ना, इसका। जैसे इसके लिए उदाहरण ले लेते हैं हम एक।
देखो, जैसे लॉग टेन एक्स, लॉग के अंदर कोई वैल्यू होती है, कोई चीज होती है, मैंने उसके अंदर टेन डाल दिया, यानी फलन के अंदर फलन डाल दिया, तो कैसे करोगे? पहले लॉग का करोगे अवकलन, लॉग टेन एक्स गुणा फिर अंदर का क्या है टेन, उसका करोगे, है ना, टेन एक्स। आप जानते हैं लॉग का क्या होता है, वन अपॉन टेन एक्स, आप तो जानते ही है लॉग के अंदर का नंबर अपॉन में चला जाता है, गुणा टेन का क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स। अब सेक स्क्वायर तो ऊपर रह गया, टेन एक्स कहाँ आ गया नीचे, लो साहब हो गया अवकलन, है ना। और, और एक ले लेते हैं, ए की पावर, ए की पावर नहीं, ए की पावर साइन एक्स मान लो, ए की पावर साइन एक्स का ए की पावर साइन एक्स रहता है, गुणा साइन एक्स का क्या होता है कॉस एक्स, हो गया अवकलन। फलन के अंदर फिर से फलन है, इसको कहते हैं कंपोजिट। अब आते हैं दूसरे तरीके पर, अस्पष्ट फलन यानी इम्प्लिसिट फंक्शन का अवकलन। आपकी थोड़ी गड़बड़ मिल जाती है, एक्स भी मिल जाएगा, वाई भी मिल जाएगा, और हो सके तो जेड भी मिल जाएगा। दो दो एक एक दो दो संग दे देंगे आपको, ऐसे देंगे, एक्स स्क्वायर भी और वाई भी है। अब बताओ अवकलन क्या होगा? तो देखो आपको कैसे मिलेगा, इस तरीके के मिलेंगे जिसमें दोनों शामिल होंगे। कैसे करोगे आप? एक्स स्क्वायर प्लस वाई बराबर में दो, दोनों तरफ अवकलन कर दो, इधर भी कर दो इधर भी कर दो, तो ध्यान से देखना, अवकलन करेंगे एक्स स्क्वायर का प्लस अवकलन करेंगे वाई का बराबर अवकलन करेंगे दो का। अब आप ध्यान से देखना, एक्स स्क्वायर का तो हो गया टू एक्स प्लस, आप जानते हैं वाई का अवकलन नहीं हो पाता है, कारण क्या है, नीचे एक्स है तो ऊपर भी एक्स होना चाहिए था, लेकिन मिल क्या गया वाई, तो जी ऐसे ही रह जाएगा, D Y upon D X बराबर में खाली नंबर का अवकलन जीरो, सही है। अब सुनो, D Y upon D X, two X को उधर भेज दो तो माइनस में टू एक्स चला गया, हो गया अवकलन लो, D Y upon D X स्वयं आगे निकल कर ऐसे निकालते हैं, है ना। कुछ एग्जाम्पल ले लेता हूं मैं, कुछ उदाहरण आपके पेपर में डायरेक्ट सवाल छपेगा, आप अभी से तैयारी करके चलो, ऐसे सवाल आपको मिलेंगे। देखिए जैसे x cube plus three x y plus में सेवन वाई स्क्वायर बराबर में फोर्टी। आप झूठ मानेंगे, ये क्वेश्चन ऐसे कईयों बार पूछे गए पेपर में, और आपसे कहेगा अवकलन निकालो D Y upon D X, इसका आंसर क्या आएगा?
D y upon d x. इसका अवकलन क्या होगा? देखिए आप सबका अवकलन कर दीजिए। एक्स की क्यूब का क्या होता है? Three x square plus three तो नंबर है, उसे लिखते नहीं है। देखो फलन के बगल में नंबर है तो उसे, उसको ध्यान नहीं देते हैं। अब करो अवकलन, आपको पता है एक्स और वाई दो चीजों की मल्टीप्लाई हो रही है, गुणा हो रही है, तो यहाँ पे वही मल्टीप्लाई वाला नियम चल जाएगा। दो होते हैं तो कैसे करते हैं, पहले एक्स का अवकलन dx है ना, एक्स का अवकलन एक होता है गुणा वाई, वाई का क्या होता है d y upon d x गुणा एक्स, सही है, प्लस इसका करोगे तो सात दूनी चौदह, वाई बच गया, और वाई का फिर से करोगे तो d y upon d x. समझ में आ गया? आप देखिए यहाँ पे d y upon d x क्यों आया, क्योंकि नीचे एक्स लेता हूं मैं, उसने एक्स मांगा है, ऊपर वाई है, तो d y upon d x हमेशा रह जाएगा बराबर खाली नंबर का जीरो। ठीक है, आगे देखिए three x square plus three one जा three y plus three x d y बटे डी एक्स। देखो तीन अंदर गया, एक्स भी मिल गया, तीन x d y upon d x plus में चौदह वाई डी वाई बटे डी एक्स बराबर में जीरो। अब आप क्या करेंगे, d y over d x common ले लो, ठीक है, इनको ऐसे ही रहने दो, three x plus three y इसको ये प्लस, ध्यान से देखो आप, d y upon d x, d y upon d x, इन दोनों को बाहर ले लो, थ्री एक्स प्लस के चौदह वाई, ये एक ब्रैकेट में कम हो गए, एक ये आ गया, एक ये आ गया, मैंने दोनों में से एक काम कर लिया, d y upon d x, d y upon d दोनों पर मैंने कॉमन ले लिया। कॉमन आप समझ, समझते हैं, अगर दो चीजें एक जैसी हों तो एक को बाहर ले लेते हैं ताकि अंदर कुछ नहीं, खाली रह जाता है, बराबर में जीरो। इस नंबर को उठाकर इधर ले आओ, जगह नहीं है मैं ऊपर का हटा देता हूं, आपको तो समझ में आ गया होगा, आप इसको नोट कर लें, मैं अभी मिटा देता हूं, आप वीडियो को दो तीन एक मिनट पीछे कर लेना, आपको दिख जाएगा। ठीक है, पहले इस वाले पार्ट को उधर ले जाओ तो हो जाएगा माइनस में थ्री एक्स स्क्वायर प्लस में तीन वाई, इधर क्या रह गया तीन एक्स प्लस में चौदह वाई डी वाई बटे डी एक्स बराबर में जे, बस। अब आपको क्या करना है, इसको डिवाइड में ले आओ, डी वाई बटे डी एक्स बराबर माइनस में तीन एक्स स्क्वायर प्लस में तीन वाई बटे इसको नीचे ले आओ, तीन एक्स प्लस में चौदह वाई, लो भाई हो गया अवकलन।
ये आ गया d y upon d x. अगर आपका थोड़ा सा भी ध्यान भटक रहा हो तो आप वीडियो को रोककर कुछ और काम कर सकते हैं, कोई मना नहीं है। आप दोबारा से आए, क्योंकि कभी कभार लगातार पढ़ने से ऐसा होता है हमारे समझ में नहीं आता है। आप कोशिश करें, अगर आपको ब्रेक लेना, खाना पीना तो आप कुछ कर सकते हैं, फिर वीडियो पर आ सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जितना समझें उसको ईमानदारी से पढ़ें और दिल से समझें। पता पड़ा आप वीडियो पूरी पढ़ रहे हैं लेकिन बीच में से आप थोड़ा सा डिस्टर्ब हो गए तो क्या होता है, माइंड काम नहीं करता है। अगर आप ब्रेक लेना चाहें तो ले सकते हैं, ये वीडियो तो डली रहेगी, बीच में से पॉज कर करके पढ़ सकते हैं। लेकिन आपके पास चैलेंज है, आपको कंप्लीट करना है लेक्चर पूरा, तभी आप नेक्स्ट को पढ़ सकते हैं। आ जाइए अब दूसरे तरीके, पैरामेट्रिक फंक्शन यानी प्राचलिक। भाई साहब प्राचलिक नहीं है ये, मैं कह रहा हूं ये बहुत ही फेमस है, इतना फेमस है, आप पुराने साल को उठा के देखिए सब में ज्यादातर ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं। यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, किसी में भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं हर बार। क्या होता है, एक्स अलग दिया है, वाई अलग दिया है, अलग, एक्स अलग है, वाई अलग है। एक बात सही होगी दोनों में, एक्स के अंदर जो भी दिया होगा वाई के अंदर भी वही होगा। कैसे? एक्स का फंक्शन में टी है तो वाई के फंक्शन में भी टी है, फिर कहेगा d y upon d x ज्ञात करो। उदाहरण के सम से समझोगे आप, एक्स बराबर टी स्क्वायर, वाई बराबर t cube, d y upon d x ज्ञात करो। बहुत आसान है, एक्स का अलग कर लो, वाई का अलग कर लो, डिवाइड दे लो, ठीक है। एक्स का अलग करना है, वाई का अलग। देखिए एक्स बराबर में टी स्क्वायर, वाई बराबर में टी क्यूब। आपको क्या करना है, देखो एक्स बराबर में टी क्यूब टी स्क्वायर, दोनों का अवकलन कर दो, d upon d x. Sorry x नहीं लोगे टी लोगे, कारण क्या है, अवकलन करोगे तो टी के हिसाब से करोगे क्योंकि टी दिया हुआ है। अब इधर भी कर दो, d t square upon d t, माने टी स्क्वायर का टी के आधार पर करो, है ना, इसके सापेक्ष। ये तो बचा डी एक्स बटे डी टी, इधर टी स्क्वायर का क्या होता है टू टी, खत्म, टी स्क्वायर का टू टी हो गया। आगे वाई का करो तो d y upon d t बराबर टी क्यूब का करना तो थ्री टी स्क्वायर जी हो गया। अब डी एक्स बटे डी टी, डी वाई बटे डी टी, इसका इसमें डिवाइड दे दो। डिवाइड क्यों देना है आपको, उसने बोला था वाई वाला ऊपर रहना चाहिए, एक्स वाला नीचे, ये ऊपर ये नीचे। आपके पास d y upon d t कितना है, three t square, d x upon d t कितना है, टू टी, यही था। अब आप डिवाइड दे दो, d y upon d t, इसका भाग दे दो दूसरे वाले से, डी एक्स बटे डी टी से बराबर, इसको ऊपर लिखो थ्री टी स्क्वायर बटे दो टी। ध्यान से देखना, बटे का टी बटे का टी गया, d y upon d x बच गया।
ये हो गया टी स्क्वायर से एक टी गया, तीन बटे दो टी, आपका अवकलन आ गया। समझ में आ गया आपको? अगला क्वेश्चन एक्स, भाई साहब ये क्वेश्चन तो पेपर में पूछा भी गया है, मैंने देखा था, ये काफी बार पूछा गया है। एक्स बराबर साइन स्क्वायर टी, वाई बराबर कॉस स्क्वायर टी, एक्स बराबर साइन स्क्वायर टी, वाई बराबर कॉस स्क्वायर टी, अवकलन ज्ञात कीजिए डी वाई बटे डी एक्स, एक्स का टी के सापेक्ष कर दो, डी एक्स बटे डी टी, साइन स्क्वायर का टू साइन टी, और टू तो पहले आ गया, साइन का कर दो तो कॉस टी, सही है, वाई वाले का करो डी वाई बटे डी टी, कॉस स्क्वायर का टू कॉस टी, कॉस का करोगे तो माइनस में साइन टी, सही है। अब आपको क्या निकालना है, डी वाई बटे डी टी, तो वाई डी वाई बटे डी एक्स, वाई ऊपर रखो एक्स नीचे रखो, यानी इसका इसमें डिवाइड दे दो, इसका इसमें भाग दे दो, तो डी वाई बटे D T upon D X बटे डी टी, वाई वाला पहले रखो, टू कॉस टी माइनस में sine t upon two sine t गुणा में कॉस टी, सही है। अब ध्यान से देखना, साइन से साइन गया, कॉस से कॉस गया, दो से दो गया, माइनस का एक आ गया, डी टी से डी टी गया, डी वाई बटे डी एक्स, इसका आंसर माइनस में एक आ गया उस साइड में। आपको मुझे लगता है समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में आया तो फिर से रिवाइंड करके देखिए। एक्स अलग दिया, वाई अलग दिया है, दोनों का अलग अलग कर लिया अवकलन और डिवाइड दे दिया, बस ये करते हैं हम। अगला व्युत्क्रम फलन माने इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का इस्तेमाल करेंगे। अब आप जानते हैं, आपने दूसरा ही चैप्टर पढ़ा हुआ है, ऐसा आता है, यदि y बराबर ये हो तो इसका अवकल dy बटे डी एक्स कितना होगा। बहुत आसान है, फॉर्मूला पता होना चाहिए, कुछ फॉर्मूले हैं इससे जुड़े हुए, ये रहे, ये तो देखिए इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के कुछ फॉर्मूले हैं, टू साइन इनवर्स एक्स का जो फॉर्मूला है, ये सब आप याद कर लेना, आपका काम है ना याद करने का। एक वीडियो लाऊंगा उसमें आपको शॉर्टकट बताऊंगा कैसे याद करने हैं, फिलहाल कोशिश करें इनको याद करने की। मैं बताता हूं कौन से याद कर लें आप, आप याद कर लें ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉस इनवर्स साइन इनवर्स हमेशा pi by two, pi by two, pi by two. सुनो, पाई बाई टू का मतलब मैं आपको बता दूं नब्बे डिग्री होता है। कॉस इनवर्स साइन इनवर्स को जोड़ेंगे तो हमेशा नब्बे आएगा, ये फॉर्मूला याद रखें। और ये कुछ फॉर्मूले हैं, ये, ये और ये, ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं, बाकी इसमें से इतना कोई ज़्यादा जरूरी भी नहीं है, सबसे ज़्यादा तो यही पूछे जाते हैं।
है ना? कुछ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले थे, मैं आपको बता दूं, वो ये है। देखो वो होंगे, मैं आपको दिखा दूं कहाँ है। इधर देखिए, वो शायद यहीं मिलेंगे। ओ पेज इसमें शायद है नहीं है अभी। चलिए मैं आपको एक काम करता हूँ, फॉर्मूले लिखवा देता हूँ, है ना, ये वाले, ताकि आप लोग जरूर ध्यान रखें। ये देखिए, देखिए डी बटे डी एक्स है ना, साइन इनवर्स एक्स, इसका अवकलन होता है one upon under root one minus x square. यही अगर जे कॉस के लिए पूछ ले, कॉस के लिए डी बटे d x cos inverse x, formula होता है माइनस में one upon under root one minus x square, ये आप याद रखें। अगला डी बटे d x tan inverse x, formula होता है one upon under root one upon one plus x square. यदि ये पूछ ले कॉट के लिए तो फॉर्मूला होता है माइनस में one upon one plus x square. आपको समझ में आ गया होगा। इससे आगे देखिए, आपको याद करने पड़ेंगे। अब तो देखो समय बचानी है आपको, मेहनत करनी है, बस मेहनत कर लो आप, सब इजी हो जाएगा। ये होता है सेक इनवर्स एक्स का, जो कि होता है one upon x under root x square minus one. यदि ये ही मैं कोसेक के लिए पूछ लूं तो ये फॉर्मूला निकल कर आता है minus one upon x under root one minus x square. आपने गौर किया, जब जब सी आया था, सी आया था, सी आया था, माइनस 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 आ गया था, वरना सब प्लस में जा रहे थे। तो यही आपको सीखना है। इससे जुड़े कुछ फॉर्मूले हैं और क्वेश्चन है। ये अवकलन इनवर्स वाला आ गया, y कितना दिया है, कॉस इनवर्स माइनस में टू एक्स स्क्वायर। आपको इसका अवकलन करना है डी वाई बटे डी एक्स, तो वो इसका भी होगा कॉस इनवर्स माइनस में two x square. Cos inverse का क्या होता है, माइनस में one upon under root one minus x square. X क्या है, अंदर का, जो कि कितना है, माइनस का टू एक्स स्क्वायर। आप बताओ इसका स्क्वायर बताओ, माइनस के दो का चार, एक्स स्क्वायर का फोर, भाई दो की पावर चार हो जाती है ना स्क्वायर होते ही, गुणा। अभी चेन रूल के हिसाब से फिर से करोगे, माइनस के टू एक्स फोर, इसका अवकलन फिर से करोगे, फोर नहीं है वो टू है।
ठीक है, देखते हैं। देखो माइनस माइनस प्लस, दो दूनी चार एक्स, एक कम हो गया, नीचे बचा under root one minus four x four. ये आपके पास अवकलन आ गया। इस तरीके से आप इन सब क्वेश्चनों को कर सकेंगे, है ना। नोट करते चलें। देखिए एक क्वेश्चन आपके लिए दे रहा हूं मैं, वो आपको करना है। Y बराबर साइन इनवर्स टू एक्स। एक और देता हूं, y बराबर टेन इनवर्स साइन एक्स। ये आपके लिए होमवर्क में, मैंने do your self में, आप इन्हें जरूर करें। और आगे देखते हैं, ये फॉर्मूले मैंने आपको बताए, कुछ ये फॉर्मूले और मिलते हैं आपको, इनसे जुड़े सवाल मिलेंगे। इनसे जुड़े सवाल हो या क्वेश्चन हो, नेक्स्ट वीडियो में आपको धुआंधार तरीके से, मस्त तरीके से पढ़ाया जाएगा। फिलहाल के लिए आप क्या करें, इनको देखते चलें, है ना। ये फॉर्मूले आपको सीखने हैं ताकि नेक्स्ट वीडियो में कवर कर सकें। बस अभी आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं। एक चीज और आती है चैप्टर के लास्ट में, है ना, एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव माने द्विघाती अवकलन। मतलब क्या करते हैं हम, हम दो तीन बार करते चलते हैं। पहली बार अवकलन करेंगे तो फर्स्ट ऑर्डर, दूसरी बार करेंगे तो दो बार, है ना। इसको क्या कहते हैं हम, सेकंड ऑर्डर। इसको दो घाती नहीं कहते, इसको दो कोटि कहते हैं, दो कोटि है, दो कोटि यानी दो की दोबारा करने से। देखो आपको d square y over d x square निकालना है, मैं आपको बता देता हूं। किसी y का एक बार अवकलन करोगे तो d y upon d x कहोगे, दो बार करोगे तो d square y upon d x square कहोगे। ये अवकलन होता है। अभी दिक्कत क्या है, कुछ लोग सोचते हैं कि वाई पे स्क्वायर लगाना, वाई पे नहीं लगाना है, वाई तो फलन है जो आपको मिलेगा। डी अब लिखते तो अवकलन ऐसे ही है, डी बटे डी एक्स, एक बार करोगे तो एक बार, दो बार करोगे तो दो बार, तीन बार करोगे तो तीन बार, तो पावर सिर्फ इन पे चढ़ती है ना कि इस पर। तो आप इस बात का विशेष ध्यान रखें। इसका एक बार अवकलन कर दो तो ये हो जाएगा डी वाई बटे डी एक्स, तीन दूनी छह एक्स, दो तीन की जगह दो हो गया, प्लस तीन दूनी छह एक्स, एक रह गया सात एक्स का सात। आप जानते हैं खाली नंबर के संग एक एक्स हो तो हट जाता है, कम हो जाता है एक। दोबारा से करो तो d square y upon d x square बराबर छह दूनी बारह एक्स, सिक्स एक्स का सिक्स रह गया, नंबर का जीरो हो गया। लो, इसको कहते हैं सेकंड ऑर्डर, यानी दो बार करने वाला अवकलन। सबसे जरूरी बात क्या है, आपको अगर ये बेस आ गया नेक्स्ट वीडियो में तभी आप प्रैक्टिस कर पाएंगे। एक तो ये चीज हो गई डिफरेंशिएशन में, और मैं आपको दिखा देता हूं पीछे जाकर।
फुल। देखिए, एक ये क्वेश्चन था, मैंने आपसे बोला था इसका लेवल थोड़ा सा हाई है। ये क्वेश्चन कईयों बार हिंदी मीडियम में पूछा जाता है, खास करके जो बच्चे यूपी बोर्ड के हैं उन्हें तो ध्यान रखना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया काफी बार। देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करना है, आपको दिया है y बराबर e की पावर ए एक्स गुणा cos b x plus c, इसका अवकलन करना है, माने dy बटे डी एक्स को फाइंड करना है, पता करना है। आपका काम सबसे पहला क्या है, पहले का करोगे, देखो गुणा हो रहे हैं ना, पहले का करोगे दूसरे को लगा दोगे चुपका के, फिर दूसरे का करोगे पहले को लगा दोगे, ये चीज आपको करनी है। dy बटे डी एक्स बराबर, पहले आप e का करेंगे, e की पावर ए एक्स का e की पावर ए एक्स गुणा ए एक्स का a बाहर आ गया, सही है, इसको लगा दो cos b x plus c, समझ में आ गया। अगली बात प्लस, प्लस क्यों लगाते हैं, आपको मैं सिखा चुका हूं, दो फंक्शन यानी फलन मल्टीप्लाई हो रहे हो तो पहले का करके दूसरे को लगाओ, दूसरे का करके पहले को लगाओ। अब दूसरे का करो, कॉस का क्या होता है, माइनस में sine b x plus c, और बी एक्स का बी बाहर आया गुणा ई की पावर ए एक्स, पहला वाला। एक बात बताओ, ई की पावर ए एक्स, ई की पावर ए एक्स इधर भी आ रहा है इधर भी आ रहा है, बाहर निकाल लो, इधर बच गया a cos b x plus c plus minus minus sine, और हाँ पहले बी भी तो है, b sine b x plus c, लो ई एक्स और ई की पावर एक्स ये कॉमन आ गया, बाहर आ गया, लो ये हो गया अवकलन डी वाई बटे डी एक्स। आपने देखा होगा किस तरीके से मैंने आपको क्वेश्चन कराए और कितने लेवल के क्वेश्चन कराए, इजी से लेकर मॉडरेट, मॉडरेट टू हाई, ऐसे क्वेश्चन। और आपको दिखाता हूं, देखिए ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन लेवल टू के, ये बोर्ड के लिए, परीक्षाओं के लिए बड़े जरूरी क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन कईयों बार पेपर में आया हुआ है और यूपी बोर्ड में तो 2022 में भी आया था ये, ठीक है। तो कैसे करोगे आप, रूट एक्स का क्या होता है, अवकलन करना है ना आपको पूरे का, root x plus one upon root x, रूट एक्स का अवकलन क्या होता है? One upon two root x. अभी इसका कैसे करोगे? इसको ऊपर ले जाओ, इसका ऊपर ले जाओ, है ना, तो कितना हो जाएगा? मैं आपको बता दूं, रूट के किसी भी नंबर का मतलब होता है उसकी पावर आधी है। रूट का मतलब होता है वन अपॉन टू, ऊपर जाएगा तो माइनस में वन अपॉन टू, सही है। अब इसका आपको कर देना है अवकलन। अवकलन कैसे करते हैं देखते चलिए। माइनस के वन अपॉन टू है, एक घटा दो, घटा दिया। इससे पहले आपको एक काम और करना है, इस पावर को पहले तो पहले उठा लाओ, माइनस के वन अपॉन टू, फिर इसमें से एक घटा दो, माइनस कर दो, तो ध्यान से देखो क्या निकल कर आया, माइनस में एक बटे दो, आधा और एक ढाई माइनस में, जिसका मतलब होता है पांच बटे दो। ढाई कितना होता है? पांच बटे दो होता है। बस चाहो तो नीचे ले आओ, माइनस में वन अपॉन टू, एक्स की पावर प्लस हो जाएगी तो पांच बटे दो। ये आंसर इसका आ गया। जो यूपी बोर्ड 2022 का ही है, मैं आपको बता रहा हूं, ऐसे ही क्वेश्चन पेपर में आते हैं। आप बिल्कुल चिंता ना करें, प्रैक्टिस करें मेरे साथ, आपको पक्का आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। आत्मविश्वास रखो बस अपने अंदर। एक ये हो गया है ना, एक ये क्वेश्चन है, आप इसको नोट करें। ये चलो आप खुद ही कर लेना, सारे तो मैंने करा दिए। और आपके काम का क्या है, ये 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 करके दिखाओ, ये वाला y बराबर cos इनवर्स टू एक्स, इसका अवकलन करना है, बहुत आसान है, dy बटे dx। इनवर्स वालों का एक फॉर्मूला बताया था मैंने, minus one upon under root one minus इसका फोर एक्स स्क्वायर, अगले नंबर का स्क्वायर करते हैं हम, ठीक है। और चेन रूल लगाओगे, दो एक्स का कितना होता है दो, दो एकम दो माइनस में अंडर रूट वन माइनस चार एक्स स्क्वायर, लो हो गया अवकलन। इसमें देखिए आप y बराबर x dot multiply tan inverse two x, पहले इसमें गुणा वाला रूल लगेगा। कैसे? पहले x का अवकलन करोगे, देखो dy बटे डी एक्स निकालना है ना, पहले इसका करोगे इसे चिपका दोगे, फिर इसका करोगे इसे चिपका दोगे, यही करोगे आप, ठीक है। x का करोगे तो वन गुणा tan inverse two x plus, अब दूसरे का करोगे टेन इनवर्स का क्या होता है one upon one plus x square, इसका किसका कितना स्क्वायर होता है चार एक्स स्क्वायर, दो का चार एक्स का एक्स स्क्वायर और टू एक्स का टू लगा दिया गुणा एक्स, लिख लो अब tan inverse two x plus two x हो जाएगा जी, two into x two x upon one plus four x square. लो भाई साहब ये आपका आंसर आ गया।
जैसा कि मैंने आपको बताया, कुछ हाई लेवल के क्वेश्चन आपके में आने वाले हैं लेवल थ्री के, इसको नोट कीजिए। ओके, ठीक है स्टूडेंट्स, देखिए मैं आपके सामने एक बात और आपको बता दूं, अगर इस पूरी की पूरी ये जो लेक्चर आज चला इसका आपको पीडीएफ चाहिए या पीपीटी चाहिए तो आप क्या करें, प्ले स्टोर से डाउनलोड करें फन इन पाठशाला एप्लीकेशन। उस एप्लीकेशन पर ट्वेल्थ क्लास का एक सेक्शन आता है, बारहवीं क्लास का, आपको हिंदी मीडियम के उसमें नोट्स भी मिल जाएंगे और इस फाइल की पूरी पीडीएफ मिल जाएगी। क्योंकि मैंने पढ़ाया, आप में से कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो पूरे के स्क्रीनशॉट नहीं ले पाए होंगे या शायद ना लिख पाए हो, आप उसका पीडीएफ पूरा पा सकते हैं, है ना। ये जो मैंने कराया इसका पूरा आपको फॉर्मेट मिल जाएगा। और आपको मैं इससे आगे की बात बता दूं, अभी आपको कोई भी प्रॉब्लम हुई हो, कोई भी समस्या आई हो, तो आप जरूर हमसे पूछें ताकि हम उसको आगे और कमी उसको कम कर सकें। तो यहाँ तक के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो लाऊंगा मैं जिसमें यूपी बोर्ड, एमपी बोर्ड, जितने भी हिंदी मीडियम वाले बोर्ड हैं उनसे जुड़े पुराने प्रीवियस क्वेश्चन और संभावित प्रश्न यानी एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो 2023 के बोर्ड में आ सकते हैं, पक्का गारंटी के साथ है। आप मेहनत करो, उन क्वेश्चनों को आप करके जरूर सक्सेस पाओगे, ये हमारा आपसे वादा है। आप बस मेहनत करके लग जाइए। जय हिंद।